Hello friends, welcome back. आज के इस EANALYSIS VIDEO में हम लोग बात करने वाले हैं SOUTH INDIAN BANK SHARE के ऊपर। SOUTH INDIAN BANK का Q2 का रिजल्ट आ चुका है, तो रिजल्ट के ऊपर भी बात करेंगे, साथ ही साथ और भी फंडामेंटल पॉइंट्स के ऊपर बात करेंगे और फिर हम लोग टेक्निकली लेवल्स के ऊपर भी बात करने वाले हैं। वीडियो को आराम से लास्ट तक जरूर देखिएगा, जिससे कि आपको भी सभी पॉइंट्स अच्छे से क्लियर हो जाएं। तो चलिए EANALYSIS को स्टार्ट करते हैं। SOUTH INDIAN BANK के शेयर में अगर देखेंगे तो स्टॉक में जो है आज हम लोगों को 0.38% का तेजी देखने को मिला। इनिशियली स्टॉक जो है आपको ओपनिंग के बाद लगातार नीचे जा रहा था, बट रिजल्ट आने के बाद एक शार्प अपटिक आया और उसके बाद जो है लगातार स्टॉक अपने हायर लेवल को ही होल्ड करता हुआ रह गया और फाइनली अपने डे के हायर साइड पे ही क्लोज हुआ है। लास्ट वन मंथ की अगर बात करेंगे तो स्टॉक तकरीबन पौने छः परसेंट नीचे ट्रेड कर रहा है और लास्ट अगर हम लोग सिक्स मंथ की बात करेंगे तो स्टॉक जो है लास्ट सिक्स मंथ में तकरीबन जो है सेवनटीन परसेंट नीचे ट्रेड कर रहा है। तो चलिए और डिटेल में इस स्टॉक के ऊपर हम लोग बात करते हैं, लेकिन अगर अभी तक आप लोग TELEGRAM या फिर TWITTER हैंडल से नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए, क्योंकि यहाँ पे जो है हम लोग इंपॉर्टेंट अपडेट पोस्ट करते रहते हैं। आज मॉर्निंग में निफ्टी स्मॉल कैप के ऊपर हम लोगों ने पोस्ट किया था और एग्जैक्टली इसी लेवल से अगर आप चार्ट को जाके देखेंगे तो इसी लेवल से एक सपोर्ट लेता हुआ निफ्टी स्मॉल कैप दिखा है। अभी तक रिवर्सल हम लोगों को देखने को नहीं मिला है, बट कहीं ना कहीं एक पॉज जरूर हुआ है। इसके बाद अगर लेवल्स को ब्रेकडाउन करता है तो फिर और मेजर गिरावट आपको देखने को मिल सकता है। तो लगातार इसी टाइप के अपडेट्स जो है आपको यहाँ पे मिलते रहेंगे। और इनकेस अगर आप खुद से ट्रेड नहीं कर पा रहे हैं तो फिर आप हमारे प्रीमियम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पे कि आपको एग्जैक्टली गाइड किया जाएगा कौन से स्टॉक को बाई करना है, कौन से लेवल पे बाई करना है, क्या स्टॉप लॉस और टारगेट होने वाला है। सारा डिटेल जो है TELEGRAM ग्रुप पे अवेलेबल है और TELEGRAM ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। बात करते हैं SOUTH INDIAN BANK के शेयर के ऊपर। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को मैं यहाँ पे हाईलाइट करूंगा, उसको आपको ध्यान से नोट डाउन करना है। कंपनी का मार्केट कैप कितना है, 6,203 करोड़ का। और अगर आप यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर 24 के प्रॉफिट की रेवेन्यू की बात करेंगे तो रेवेन्यू है 8,613 करोड़ का, यानी कि यहाँ पे मार्केट कैप अभी कम है और रेवेन्यू जो है वो आपको कंपनी ज़्यादा जनरेट कर रहा है। सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट को अगर देखेंगे, करंटली स्टॉक ट्रेड कर रहा है 5.17 के पीई पे, और यहाँ पे अगर इसके प्रीवियस 10 इयर्स का एवरेज पीई देखेंगे तो 11.5 का है, यानी कि 50% के डिस्काउंट पे, 50% नीचे पीई पे जो है अभी स्टॉक यहाँ पे आपको ट्रेड करता हुआ दिख रहा है।
चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के ऊपर बात करते हैं। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे रिजल्ट के ऊपर बात करते हैं। अगर जून क्वार्टर के कंपैरिजन में देखेंगे तो एक अच्छा रिजल्ट आया है, 2355 करोड़ का रिजल्ट आया है। और लगातार अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो स्लो एंड स्टडी, बहुत ज़्यादा ग्रोथ नहीं है बट स्लो एंड स्टडी जो है ये आपको SOUTH INDIAN BANK लगातार ग्रो कर रहा है। और अब अगर आप ट्रैवल करते होंगे तो डेफिनेटली आपको टायर टू टायर थ्री सिटीज़ में भी SOUTH INDIAN BANK का ब्रांच जो है आपको दिखने लगा है। कंपनी फंडामेंटल लेवल पे काफ़ी कुछ इम्प्रूव कर रहा है, साथ ही साथ अपने प्रेजेंस को काफ़ी ज़्यादा जो है पेनिट्रेट कर रहा है। टायर टू टायर थ्री सिटी में स्पेशली जो है SOUTH INDIAN BANK काफ़ी ज़्यादा फोकस कर रहा है। साथ ही साथ कई इंपॉर्टेंट टाई अप्स भी हम लोगों को देखने को मिल रहा था। Previous two three quarter back January to March के क्वार्टर में जो है काफ़ी सारा टाई अप्स हुआ था और उसका इफेक्ट जो है अब यहाँ पे दिखना स्टार्ट हो चुका है। तो कंपनी ने यहाँ पे हाईएस्ट क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे हाईएस्ट रेवेन्यू पोस्ट किया है 2355 करोड़ का। यहाँ पे कंपनी का नेट प्रॉफिट है 325 करोड़ का। इससे पहले जो बेस्ट था वो था आपको 334 करोड़ का। और यहाँ पे और यहाँ पे आपको एक डिफरेंस दिख रहा है, जो यहाँ पे जो है फाइनेंसिंग मार्जिन 9% का था और अभी जो है फाइनेंसिंग मार्जिन जो करंट क्वार्टर में यानी कि सितंबर क्वार्टर में फाइनेंसिंग मार्जिन ऑलमोस्ट नील है, फ्लैट है। इस वजह से यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। तो ओवरऑल कंपनी जो है रेवेन्यू इंक्रीज हो रहा है, कंपनी लगातार प्रॉफिटेबल है। ग्रॉस एनपीए की अगर बात करेंगे तो 6.65% से ये घट के आ गया है 4.4% और लगातार जो है ग्रॉस एनपीए आपको डिक्रीज कर रहा है। नेट एनपीए की बात करेंगे 3.85% से घट के आ गया है 1.31%, लगातार नेट एनपीए भी डिक्रीज कर रहा है। अगर हम लोग ईयर ऑन ईयर बेसिस पे या फिर फाइनेंशियल ईयर वाइज देखेंगे तो अभी जो है 9,128 करोड़ का रेवेन्यू लास्ट फोर क्वार्टर में कंपनी ने जनरेट किया है। 1,212 करोड़ का कंपनी ने यहाँ पे आपको नेट प्रॉफिट जनरेट किया है। अर्निंग पर शेयर में लगातार इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है, कंपनी के द्वारा डिविडेंड भी दिया जा रहा है। तो ईपीएस इंक्रीज हो रहा है, एनपीए डिक्रीज हो रहा है, रेवेन्यू इंक्रीज कर रहा है, प्रॉफिट इंक्रीज कर रहा है। तो ऑब्वियस बात है जो स्टॉक प्राइस में उसका रिफ्लेक्शन आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे अगर देखेंगे लास्ट थ्री इयर्स में सेल्स ग्रोथ ओनली सिक्स परसेंट का है, लेकिन प्रॉफिट ग्रोथ 159% का है।
तो एक ज़बरदस्त इंक्रीमेंट प्रॉफिट ग्रोथ में देखने को मिल रहा है। टीटीएम बेसिस पे अगर बात करेंगे 14% से सेल्स ग्रो किया है, 33% से प्रॉफिट ग्रो किया है, लेकिन स्टॉक प्राइस ओनली 7% से ग्रो किया है। तो अभी स्टॉक जो है इसमें अभी पोटेंशियल है और काफ़ी इंप्रूवमेंट आपको देखने को मिल सकता है स्टॉक प्राइस में। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करेंगे तो लगातार जो है रिटर्न ऑन इक्विटी आपको इंक्रीज हो रहा है और एक सिग्निफिकेंट इंप्रूवमेंट हम लोगों को देखने को मिल रहा है। कंपनी का लोन बुक लगातार इंक्रीज हो रहा है, कंपनी का रिजर्व्स जो है वो भी आपको लगातार इंक्रीज हो रहा है। आगे अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे तो रिटर्न ऑन इक्विटी जो है कंपेयर टू 2021 2022 में स्टेगनेंट था, 2023 में 12%, 2024 में 14%। तो एक बहुत ही सिग्निफिकेंट जंप जो है आफ्टर 2022 देखने को मिला है। यहाँ पे अगर हम लोग शेयर होल्डिंग पैटर्न के ऊपर बात करेंगे तो एफ आई एस का होल्डिंग यहाँ पे 11.47% का है, डी आई का होल्डिंग 5.24% का है, रेस्ट आपको यहाँ पे पब्लिक का होल्डिंग है 83.26% का। तो फंडामेंटल पॉइंट्स के बेसिस पे अगर देखेंगे तो यहाँ पे जो है एक अच्छा फंडामेंटल कंपनी का दिख रहा है। ओनली एक जो आपको यहाँ पे नेगेटिव है या फिर थोड़ा सा कंसर्निंग है जो पब्लिक का शेयर होल्डिंग ज़्यादा है, तो धीरे धीरे यहाँ पे एफ I D I का होल्डिंग आपको हो सकता है नेक्स्ट वन टू क्वार्टर में बढ़ता हुआ देखने को मिल सकता है। आ जाते हैं अब हम लोग स्टॉक प्राइस के ऊपर। कंपनी ने अपना ऑल टाइम हाई का ब्रेकआउट दिया था in the month of January और उसके बाद फरवरी में ऑल टाइम हाई लगाया, फ्रेश ऑल टाइम हाई लगाया था 36.9 का। उसके बाद से लगातार हम लोगों को यहाँ पे डिक्रीमेंट देखने को मिल चुका है, स्टॉक में करेक्शन देखने को मिल रहा है और ऑलमोस्ट अगर बात करें तो स्टॉक जो है तकरीबन 33% नीचे अपने ऑल टाइम हाई से ट्रेड कर रहा है। इस स्टॉक में क्या करना चाहिए, वीकली बेसिस पे अगर देखेंगे तो ये, ये जो गिरावट है काफ़ी इंटेंस गिरावट नहीं है, स्लो एंड स्टडी यहाँ पे गिरावट देखने को मिल रहा है, बहुत ही ज़्यादा इंटेंस नहीं है। नीचे की साइड में अगर हम लोग बात करेंगे तो नीचे की साइड में स्टॉक के लिए जो इमीडिएट सपोर्ट जोन है, ये सपोर्ट जोन है आपका ट्वेंटी रुपीज़ से ट्वेंटी वन रुपीज़ फिफ्टी पैसे का। Stock currently twenty three rupees eighty पैसे के लेवल पे ट्रेड कर रहा है। रिजल्ट लगातार अच्छा आ रहा है, ज़्यादा करेक्शन के लिए अभी स्पेस नहीं है, वन टू टू पॉइंट का करेक्शन और देखने को मिल सकता है, उससे ज़्यादा एक्सपेक्टेड नहीं है। अगर ट्वेंटी रुपीज़ के नीचे चला जाएगा फिर तो और बड़ा गिरावट आ सकता है, लेकिन जब तक ट्वेंटी रुपीज़ के लेवल के ऊपर ट्रेड कर रहा है स्टॉक में एक अच्छा बाइंग अपॉर्चुनिटी मिल सकता है जब स्टॉक आपको इस ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट करेगा। तो फंडामेंटली अच्छा है, बट टेक्निकली आपको एंट्री लेने के लिए इस स्टॉक में थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। जब स्टॉक यहाँ पर इस ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट करेगा उसके बाद ही आपको इस स्टॉक में बाई करना है और ऊपर की साइड में जो है इसके बाद स्टॉक 35 और फिर फ्रेश ऑल टाइम हाई देखने को मिल सकता है।
और अगर इनकेस आपके पास अगर खुद पहले से स्टॉक होल्डिंग में है तो आप यहाँ पे कंटिन्यूसली होल्ड करके रख सकते हैं। आई होप आप लोगों को सभी पॉइंट्स जो है बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, एनालिसिस अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।